सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरी इस नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने जैसे कोई स्ट्रक्चर या फिर कोई घर वर बना रखा है अपने वर्ल्ड में और आप चाहते हो कि वो वहाँ नहीं होना चाहिए, किसी और जगह होना चाहिए, तो उसको कॉपी करके किसी और जगह पे लोड करना, वो मैं आज आपको बताऊंगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक कमांड डालनी पड़ेगी अपने उसमें मैसेज वाले बॉक्स में, जो कि ये है। सबसे पहले तो लिख दो स्लैश, फिर गिव, फिर स्पेस डाल के एट एस, फिर उस ब्लॉक का नाम है स्ट्रक्चर, और फिर उसके नीचे अंडरस्कोर स्ट्रक्चर ब्लॉक। तो ये आपको लिख देनी है कमांड, और फिर उसके बाद आपको एक ब्लॉक मिल जाएगा जो कि क्रिएटिव में नहीं होता, ये सिर्फ आपको कमांड से ही मिलता है, जैसे बैरियर ब्लॉक मिलता है हमें उस तरीके से। तो इसको इस जगह लगा देना है, और जितना ये अभी आपको डब्बा दिखाई दे रहा है इसी के अंदर का अभी एरिया मतलब कॉपी हो जाएगा और कहीं ना कहीं पेस्ट कर सकते हैं। लेकिन इसको भी मैं सेट करना बता देता हूँ कि कैसे सेट करना है। जैसे मेरे को ये पूरी की पूरी ए, क्या कहते हैं कॉपी करके तलवार जो मैंने बनाई है इसको कहीं और सेट करना है, तो उसकी ये सब दे रखी है। हरी लाइन हाइट के लिए है, नीली लाइन एक साइड का बढ़ाने के लिए, और लाल वाली लाइन एक साइड बढ़ाने के लिए। तो इससे एरिया मतलब सेट कर सकते हो आप क्या कितना एरिया सेट करना है, वो उतने एरिया में, जैसे आपका कोई स्ट्रक्चर है उतने एरिया में सेट कर दो तो उस हिसाब से हो जाएगा। तो अभी मैंने हाइट सेट करी है पैंतीस ब्लॉक की, तो ये हाइट सेट हो गई। इसमें मेरी तलवार आ चुकी है, लेकिन अभी पूरी नहीं आई, आगे पीछे से भी रह रही है और आधा हिस्सा रह रहा है। तो वो करने के लिए अभी मैं दिखाता हूँ आपको। अब ये देखो जेड वाला मैंने कर दिया क्योंकि वो उधर की साइड बढ़ेगी। ये देखो, तो जेड वाला मैंने दस किया है, तब भी अभी भी पूरी नहीं आ रही। तो जिस तरफ ब्लॉक लगाया है हमने उस तरफ को बढ़ाने, मतलब उस तरीके तरफ को बढ़ाने के लिए हमें इधर वाले ऑफ सेट में भरना पड़ता है, माइनस में, तो उससे वो बढ़ जाता है। और इधर मैंने बारह कर दिया ताकि वो तलवार पूरी आए, लेकिन अभी भी नहीं आ रही थी। तो इसको चौदह करने के बाद और इधर मैंने वो दो किया तो ये आ गई है। अब आगे पीछे का सेट करना है, तो आगे पीछे का सेट करने के लिए एक्स वाला बढ़ाऊंगा मैं। तो अभी देखो, तो ये बस आपको लाइन देख के करना है। ऊपर कोने में भी लाइन आ रही है, अगर आपका ज़्यादा बड़ा हो जाता है स्ट्रक्चर, नीचे नहीं दिख रहा है बीच में जहाँ पे प्रीव्यू आ रहा है, तो ऊपर कोने में ही जहाँ पे प्रीव्यू आ रहा है उसी के कोने में ही देखोगे तो लाइनें आ रही हैं, तो वहाँ से भी पता चल जाएगा कौन सी लाइन किसके लिए है, तो वहाँ से देख लेना। और अभी मैं एक्स बढ़ा रहा हूँ, तो ये अपने हिसाब से सेट करना पड़ेगा आपको।
आपको जैसी सेट हो जाए मतलब आदत पड़ जाएगी, पता चल जाएगा कैसे करना है। तो ये देखो, अभी ऐसे भी देख सकते हो कि डब्बे में आ गया है कि नहीं। तो अब ये डब्बे में आ चुका है मेरे पूरा का पूरा स्ट्रक्चर। तो अभी मैं ब्लॉक पे क्लिक करूँगा और इस स्ट्रक्चर का एक नाम दे दूँगा। और ये तीन वो हैं मोड, जिससे कि मतलब इसी के मोड हैं ब्लॉक के, लेकिन इसमें सिर्फ दो ही काम के हैं, एक लोड और एक सेव बस। और ये रिमूव करने के लिए ब्लॉक, पर इसका कोई फ़ायदा नहीं, रिमूव करके सेव करोगे तो वो कॉपी क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। तो सबसे पहले मैंने सेव कर दिया, इसका नाम स्ट्रक्चर का देना ही पड़ेगा आपको। तो मैंने स्ट्रक्चर का नाम स्वाड रख दिया और फिर उसके बाद सेव कर दिया। और अब यहाँ पे मैं एक खुली जगह पे आ गया हूँ, ब्लॉक लगाया और अब यहाँ पे ब्लॉक पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर का नेम डाल देना है। तो ये मैंने डाल दिया स्वॉर्ड, अपने आप ले लेगा वो, और लोड कर देना है। लोड करते के साथ ही कोई सेटिंग नहीं छेड़नी है आपने, बस अगर आप चाहते हो कि नीचे की जो ज़मीन है वो ना हटे, उसके ऊपर बने, तो आपको यहाँ पे ज़ीरो डाल देना है और फिर उसके बाद वो ऊपर बनेगा ज़मीन के। तो ये मैंने लोड कर दिया, ये देखो, तो ज़मीन के ऊपर मतलब ये एक ब्लॉक बढ़ जाएगी हाइट, समझ ही गए होगे आप। तो ये मैं ज़रा पानी हटा लेता हूँ, पानी भी आ गया। और अभी आपको दिखाता हूँ कि कैसा लग रहा है। ये भी हटा दो ज़रा आलतू फालतू की चीज़ें। तो ये देखो, और ये गलती से टूट गया मेरे से, सॉरी। और ये पूरा आ चुका है, वो पेड़ आ रहा बीच में। तो अभी यहाँ पे पहले मैं इसको जला देता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। इसको जला दिया, अब देखो ये पूरा का पूरा कॉपी करके पेस्ट मार दिया मैंने इधर। और मेरे ख्याल से इसकी मतलब आ, क्या कहते हैं, जो पॉकेट एडिशन है इसमें आप ज़्यादा बड़े स्ट्रक्चर नहीं कर सकते कॉपी, क्योंकि हाइट मेरे ख्याल इसकी कुछ 500 तक चली जा, पता नहीं हाइट का मेरे को नहीं पता, लेकिन साइड बाय साइड जाए तो सिर्फ 64 ब्लॉक्स तक की जाती है। और 64 ब्लॉक में अगर आपका कोई स्ट्रक्चर आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा तो फिर उसके हिसाब से आपको सेट करना पड़ेगा। मेरे ख्याल दो ब्लॉक यूज़ करने पड़ेंगे उसके लिए, वो आप समझ जाओगे। और अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया हो और आपको बड़े स्ट्रक्चर का चाहिए कि आपको बड़ा स्ट्रक्चर कॉपी करके पेस्ट करना है, तो उसका भी मैं बता दूंगा आपको। अगर वीडियो चाहिए हो तो मेरे को कमेंट में बता देना। और ये देखो ऐसा लग रहा है, तो मेरा तो आ गया। बाकी ये सिर्फ उसके लिए है कि जैसे आपको अपना चेंज करना है किसी जगह से, जैसे घर आपने गलत जगह बना दिया और आपको वहाँ नहीं चाहिए तो आप वहाँ से हटा के कहीं और लगा सकते हो। लेकिन ये क्या कहते हैं, जहाँ से कॉपी किया उसको आपको खुद ही तोड़ना पड़ेगा।
तो वो एक अलग बात है, वो आप देख लेना। और क्लासिक में तोड़ोगे तो उसका सामान मिलेगा, वो क्लासिक कह रहा हूँ survival में, और क्रिएटिव में तोड़ोगे तो उसका सामान वापस मिल जाएगा। तो वो वापस नहीं मिलेगा, मैं खुद ही कंफ्यूज हो रहा हूँ, सॉरी उसके लिए। तो वो एक अलग बात है, आप बाकी देख लेना, वो तो जैसा भी है। अगर आप survival खेल रहे हो और आपको घर चेंज करना है तो उस हिसाब से आप देख सकते हो। बाकी ये तो मैंने अपने उसके लिए ऐसे ही आपको वीडियो दिखाने के लिए किया है, और कुछ नहीं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना यार, और सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।